नमस्कार, सत्याग्रह डॉट कॉम पर आपका स्वागत है। मैं हूँ ज्योत्सना श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं दिनमान। आइए देखते हैं आज के प्रमुख समाचार।
केंद्र द्वारा सुप्रीम कोर्ट के लिए जस्टिस के एम जोसेफ का नाम रोके जाने पर सियासी घमासान। विपक्ष ने इसे न्यायपालिका की आज़ादी पर खतरा बताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से मिलने चीन पहुँचे। अपनी तरह की इस मुलाकात का पहले से तय कोई एजेंडा नहीं। पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के लिए नई तारीख का ऐलान। चुनाव 14 मई को होंगे, मतगणना 17 मई को। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में बड़ा हादसा, स्कूल वैन और ट्रेन की टक्कर में 13 बच्चों की मौत। और पाकिस्तान के विदेश मंत्री ख्वाजा आसिफ को बड़ा झटका, इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने संसद के अयोग्य घोषित किया।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान। अब समाचार विस्तार से। उत्तराखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के एम जोसेफ को लेकर मोदी सरकार और विपक्ष के बीच घमासान छिड़ गया है। सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम ने जस्टिस जोसेफ के नाम की सिफारिश शीर्ष अदालत में नियुक्ति के लिए की थी, लेकिन केंद्र सरकार ने उसे इस फैसले पर फिर से विचार करने को कहा है। कांग्रेस और वामदल इसे न्यायपालिका के काम में दखल बताते हुए सरकार की मंशा पर सवाल उठा रहे हैं।
कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने कहा कि सरकार शीर्ष अदालतों में अपने लोगों को बिठाना चाहती है। उधर पूर्व मंत्री पी चिदम्बरम ने आरोप लगाया कि इसकी वजह जस्टिस जोसेफ का वो फैसला है, जिसमें उन्होंने उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लगाने के एनडीए सरकार के फैसले को पलट दिया था। उधर केंद्र सरकार ने कांग्रेस के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद का कहना है कि जजों और न्यायपालिका की गरिमा को धूमिल करना कांग्रेस का इतिहास रहा है। उन्होंने कहा कि देश में कई जज जस्टिस जोसेफ से सीनियर हैं और वे जिस राज्य केरल से आते हैं, वहाँ से पहले से ही पर्याप्त संख्या में जजों की नियुक्ति की जा चुकी है।
चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ एक खास बैठक के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चीनी शहर वुहान पहुँच गए हैं। दोनों नेताओं के बीच आज और कल बातचीत होगी। दो दिन की इस बैठक में आपसी रिश्तों और महत्वपूर्ण वैश्विक मुद्दों पर चर्चा होने की संभावना है।
एक ट्वीट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि इस बैठक में आपसी रिश्तों की रणनीतिक लिहाज से समीक्षा की जाएगी। दोनों नेताओं के बीच ये बैठक अपनी तरह की पहली बैठक है। चीन में भारत के राजदूत गौतम बम्बावले के मुताबिक इस बैठक का पहले से कोई एजेंडा तय नहीं किया गया है। यहाँ तक कि दोनों नेताओं की बातचीत का ना तो कोई लिखित ब्यौरा तैयार किया जाएगा और ना ही इसके बाद कोई साझा संवाददाता सम्मेलन होगा। बम्बावले के मुताबिक इस वजह से दोनों नेता खुलकर किसी भी मुद्दे पर बात कर सकते हैं।
पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनावों के लिए नई तारीख का ऐलान कर दिया गया है। गुरुवार को राज्य चुनाव आयोग ने घोषणा की कि ये चुनाव एक ही चरण में 14 मई को कराया जाएगा और मतगणना 17 मई को होगी।
इसके पहले मतदान की तारीखें एक, दो और पाँच मई थीं, लेकिन भाजपा और दूसरे विपक्षी दलों ने नामांकन प्रक्रिया के दौरान सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस पर हिंसा का आरोप लगाते हुए कलकत्ता हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था। इन पार्टियों का आरोप था कि उनके उम्मीदवारों को पर्चा दाखिल करने से रोका जा रहा है। इसके बाद हाई कोर्ट ने राज्य चुनाव आयोग को कहा था कि वो चुनाव प्रक्रियाओं से जुड़ी तारीखों में फेरबदल करे।
उत्तर प्रदेश में एक स्कूल वैन के ट्रेन की चपेट में आने से तेरह बच्चों की मौत हो गई। ये हादसा कुशीनगर में एक रेलवे क्रॉसिंग पर हुआ। हादसे में आठ बच्चे गंभीर रूप से घायल भी हुए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस हादसे पर दुख जताया है। राज्य सरकार ने मृतकों के परिवारों को दो दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा भी की है। इस महीने स्कूली बच्चों के साथ हुई ये दूसरी बड़ी घटना है। इससे पहले 9 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में एक स्कूल बस 100 मीटर गहरी खाई में जा गिरी थी। उस हादसे में 23 बच्चों समेत कुल 27 लोगों की मौत हो गई थी।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान और अब अंतर्राष्ट्रीय समाचार। पाकिस्तान की सत्ताधारी पार्टी पीएमएलएन को एक और झटका लगा है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने विदेश मंत्री ख्वाजा आसिफ को संसद सदस्य के रूप में अयोग्य घोषित कर दिया है।
ख्वाजा आसिफ पर 2013 के आम चुनाव में भरे गए नामांकन पत्र में सऊदी अरब के वर्क परमिट की जानकारी छिपाने का आरोप था। अदालत ने इसे संविधान के उस प्रावधान का उल्लंघन माना है, जिसके तहत प्रत्याशियों का ईमानदार होना संसद सदस्य बनने की अनिवार्य शर्त है। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने इसी प्रावधान के तहत बीते साल पूर्व प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ को भी उनके पद के अयोग्य घोषित कर दिया था। इसके बाद उन्हें भी अपना पद छोड़ना पड़ा था। उधर ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि वे हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे थे दिनमान। कल इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।